जय जगन्नाथ, मैं शिवानी चक्रवर्ती अपने channel BONG KALING FOOD TALES में आप सबका स्वागत करते हैं।
मैं हरिशंकर चक्रवर्ती।
सबसे पहले आप सभी को हमारे क्रिकेट टीम ने जो विश्व कप जीता है उसके लिए हार्दिक बधाई और अभिनंदन। और आज के हमारे वीडियो में हम बात करेंगे, कुछ लोग भगवान जगन्नाथ जी को कुछ ऐसे भोग लगा देते हैं जो उन्हें कभी नहीं लगाना चाहिए और क्यों नहीं लगाना चाहिए वो भी हम आगे बात करेंगे। उनमें से कुछ हमारे सब्सक्राइबर भी हैं जो उड़ीसा से बाहर रहते हैं, लेकिन वो कभी-कभी ऐसे भोग लगा देते हैं जगन्नाथ जी को। उन्होंने भी पूछा है क्या ये भोग लगाना सही है। तो आज हम बात करेंगे कि उस तरीके का भोग लगाना सही है या गलत। आप सबको पता है चार धामों में से एक धाम जगन्नाथ धाम, जहाँ पर प्रभु जगन्नाथ जी भोजन करते हैं और भोजन में उन्हें बहुत सारे द्रव्य दिए जाते हैं जो कि दूसरे मंदिरों में नहीं दी जाती। और वो भोग पूरी तरीके से परम सात्विक भोग होता है। उसमें से बहुत सारी चीज़ें ऐसे होते हैं जो हम डेली यूज़ करते हैं, उसको हम जगन्नाथ भोग में भी यूज़ नहीं कर सकते। उस तरीके से भगवान जी के पास भोग बनता है। कहते तो हैं जगन्नाथ जी की छप्पन भोग है, लेकिन छप्पन से बहुत अधिक भोगों की संख्या है, इसलिए जगन्नाथ जी को खाऊ ठाकुर कहा जाता है। और बहुत सारे लोग श्रद्धा में जगन्नाथ जी को घर में रखते हैं, उन्हें बहुत टाइप के भोग लगाते हैं। और हमारे चैनल में तो आप लोगों ने देख ही लिया हो कि जगन्नाथ मंदिर में किस किस टाइप के भोग लगता है। ऐसा संभव नहीं है कि हर भोग आप घर में बना के दे सकें। छप्पन भोग बन सकता है जगन्नाथ जी का, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं बना सकते क्योंकि जगन्नाथ मंदिर में भोग की प्रोसेस थोड़ी अलग होती है और इसीलिए जगन्नाथ मंदिर का छप्पन भोग घर में बना के देना थोड़ा मुश्किल होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि दिया नहीं जा सकता। हम भी जब हमारे जगन्नाथ जी के पास छप्पन भोग लगाते हैं, वो पूरी जगन्नाथ मंदिर का ही भोग होता है और पूरे 25 से 26 घंटे लग जाते हैं भगवान जी को छप्पन प्रकार का भोग जगन्नाथ मंदिर का जो भोग है वो चढ़ाने के लिए। तो ऐसा नहीं है कि आप वो सब करके दें, लेकिन जो भी आप भोग चढ़ाएं वो परम सात्विक होना चाहिए। आप जगन्नाथ जी या फिर भगवान विष्णु के जो भी अवतार हैं उनके पास जो भी भोग लगाते हैं वो सात्विक होना चाहिए, ये नियम है। लेकिन बहुत सारे लोग जगन्नाथ जी को या फिर भगवान कृष्ण जी को जब चढ़ाते हैं छप्पन भोग, ये भी हमने फोटो में देखी है बहुत जगह पर, वो कोल्ड ड्रिंक्स देते हैं, चॉकलेट देते हैं, चिप्स देते हैं। कुछ लोग श्रद्धा से देते हैं और कुछ लोग छप्पन भोग की क्वांटिटी को जो पूरा करना होता है उसमें ये लगा देते हैं। और भोग लगाते वक्त ये सोचते भी नहीं जो भोग के रूप में वो देते हैं भगवान जी को, उस सामग्री में क्या-क्या मिला हुआ है। एक चिप्स का पैकेट लेके आप देखेंगे जो उनका इंग्रेडिएंट्स होता है, मैक्सिमम चिप्स के पैकेट्स में आपको दिख जाएगा कि उसमें ऑनियन और गार्लिक का पाउडर मिला हुआ होता है। चाहे वो चिप्स हो, कुरकुरे हो, कुछ भी हो, उसमें ऑनियन और गार्लिक का पाउडर मिला हुआ होता है। बहुत कम चिप्स ऐसे होते हैं जिसमें ये दोनों नहीं होते और वही हम भगवान जी को अर्पण कर लेते हैं बिना देखे बिना पढ़े।
और बहुत सारे चॉकलेट्स ऐसे होते हैं जिसमें वाइन होता है और एनिमल फैट भी होता है तो वो सब जानकारी नहीं होती, इसलिए बहुत सारे लोग इसको चढ़ा देते हैं। लेकिन शास्त्र के अनुसार ये सारी सामग्रियाँ भगवान को चढ़ाई नहीं जाती, खासकर भगवान विष्णु को या फिर भगवान विष्णु के जो भी अंशावतार हैं, उनको किसी भी तरीके से आप ये सारी सामग्रियाँ भोग नहीं लगा सकते। हाँ अगर कोई बच्चा अपने श्रद्धा से अपनी चीज़ें भगवान जी को दे सकता है, वो चढ़ा सकता है, क्योंकि वो बच्चा है, वो मासूम है, उसको पता नहीं होता कि भगवान जी को कौन सा भोग चढ़ाना चाहिए, कौन सा नहीं। लेकिन जो बड़े लोग होते हैं, उनको ये ध्यान में रखना होगा कि ये सारी सामग्रियाँ नहीं चढ़ानी चाहिए। सिर्फ छप्पन भोग की क्वांटिटी जो होती है, उसको कंप्लीट करने के लिए इसको नहीं चढ़ाया जा सकता। बहुत सारे कोल्ड ड्रिंक्स भी ऐसे होते हैं जिसमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो भगवान जी को आप नहीं दे सकते। कुछ लोग केक्स ऑफ़र करते हैं जगन्नाथ जी को। जगन्नाथ जी कोई भी जला भुना हुआ सामग्री भोग के रूप में स्वीकार नहीं करते, लेकिन फिर भी लोग उन्हें केक ऑफ़र करते हैं। बहुत सारे केक्स में बटर की जगह मार्जरीन होती है, वो सारी चीज़ें भगवान को भोग के रूप में नहीं दिया जा सकता। कप केक हो गया, पेस्ट्री हो गया, कुछ भी हो, ये सारी चीज़ें आप नहीं लगाएं जगन्नाथ जी को या फिर भगवान नारायण को, वो बहुत बेहतर होगा। अगर आप बच्चे के रूप में भी उनकी पूजा करते हैं फिर भी उन्हें ये सब ना लगाएं, क्योंकि चाहे जितनी भी हम श्रद्धा करें लेकिन दिमाग में होना चाहिए हमारा कि वो आखिर हैं कौन। इसलिए जो भी आप उन्हें भोजन दें वो परम सात्विक होना चाहिए। आप सिर्फ फ्रूट्स दे सकते हैं या फिर सलाद भी दे सकते हैं, टमाटर और ककड़ी काट कर दे सकते हैं या फिर रोटी गुड़ दे सकते हैं। अगर कुछ बनाया नहीं जाता आपसे तो रोटी गुड़ दे सकते हैं, दाल चावल दे सकते हैं या फिर सिंपल खिचड़ी दे सकते हैं। ये सारे भोजन बनाने के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं लगते। ये भगवान जी को स्वीकार होगा क्योंकि वो सात्विक हैं। अगर बच्चे देते हैं तो समझ में आता है, बच्चे अपनी श्रद्धा से अपने भगवान जी को दे देते हैं, लड्डू गोपाल जी को दे देते हैं, जगन्नाथ जी को भी दे देते हैं। लेकिन बड़े लोग अगर वो वो चीज़ अर्पण करते हैं तो ये गलत चीज़ है, क्योंकि बहुत सारे सामग्रियों में लहसुन प्याज होता है। अगर आप लहसुन प्याज खाते नहीं हैं तो लहसुन प्याज आप चढ़ाए नहीं। अगर अपने भगवान जी को डायरेक्टली लहसुन प्याज नहीं देते तो इनडायरेक्टली भी आप उनको लहसुन प्याज ना दें तो बेहतर होगा। तो ये थी आज की वीडियो, क्योंकि हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं जो जिन्होंने पूछा था, क्योंकि उन्होंने भी कभी-कभी इस तरीके का भोग लगा देते हैं, भगवान जी को श्रद्धा से चॉकलेट दे देते हैं, श्रद्धा से कोल्ड ड्रिंक दे देते हैं। श्रद्धा अपनी जगह पर है, लेकिन ध्यान में रखें कि आप देते किसको हैं, जिनको आप अर्पण कर रहे हैं वो आखिर हैं कौन, आप क्या डायरेक्टली उन्हें वो चीज़ दे सकते हैं, तो इस बात का ध्यान रखें। तो ये थी आज की वीडियो। I hope ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। कल हमारी दो वीडियो आएगी, I hope वो वीडियोस भी आपको अच्छे ही लगेंगे। तो आज के लिए इतना ही, रहते हैं। जय जगन्नाथ, जय माँ काली।